Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग Static GK से रिलेटेड 100 एमसीक्यू क्वेश्चन को यहाँ पर सॉल्व करने वाले हैं और ये जितने भी क्वेश्चन हैं ये सब बेस्ड है एग्जाम पैटर्न के हिसाब से। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है कि how many types of igneous rock are there. तो कितने टाइप्स के जो है इग्नियस रॉक होते हैं। देखिए रॉक जो होता है ये तीन टाइप्स का होता है, ठीक है। एक तो आपका इग्नियस रॉक होता है, दूसरा सेडिमेंट्री रॉक और तीसरा मेटामॉर्फिक रॉक होता है। और ये इग्नियस रॉक जो है ये दो टाइप का होता है, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक और एक्सट्रूसिव इग्नियस रॉक। अब देखिए जो ग्रेनाइट है ये एग्जाम्पल है किसका, इंट्रूसिव इग्नियस रॉक का, और बसाल्ट एक्सट्रूसिव का, तो ये आप याद रखेंगे। नेक्स्ट है the idea of residual power in Indian constitution has been taken from the constitution of dash. तो ये जो आइडिया है रेसिडुअल पावर का, ये हमने किस देश के संविधान से लिया है? तो आप क्या कहेंगे, कनाडा से हमने ये लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is an example of sedimentary rock. Sedimentary rock का एग्जाम्पल जो है वो कौन सा है? तो देखिए सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल की बात करें तो सैंड स्टोन जो है ये एग्जाम्पल है। सैंड स्टोन हो गया, लाइम स्टोन, शेल, कॉन्ग्लोमेरेट, जिप्सम, ये सब किसके एग्जाम्पल है, सेडिमेंट्री रॉक के एग्जाम्पल है, तो इसको भी आपको याद रखना है। नेक्स्ट है maleic acid is most abundantly found in dash. Malic acid सबसे अधिक मात्रा में किस में पाया जाता है? तो एप्पल में जो है, सेब में ये पाया जाता है सबसे ज्यादा मैलिक एसिड। नेक्स्ट है the first president of the All India Trade Union Congress was. Akhil Bharatiya trade union Congress के पहले अध्यक्ष कौन थे? तो आप कहेंगे लाला लाजपत राय। नेक्स्ट क्वेश्चन है Guru Bipin Singh was known for which classical dance form. Guru Bipin Singh किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जाने जाते हैं? तो मणिपुरी यहाँ पर होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which novel has won International Booker Prize 2022। International Booker Prize 2022 किस उपन्यास ने जीता? टॉम्ब ऑफ सैंड आप कहेंगे इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है which Indian writer wrote the famous book Mansarovar. प्रसिद्ध पुस्तक मानसरोवर किस भारतीय लेखक ने लिखी है? तो मुंशी प्रेमचंद की ये किताब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which field is the Abel prize given. Abel prize जो है किस फील्ड में दिया जाता है? तो आप कहेंगे मैथमेटिक्स के क्षेत्र में जो है एबल प्राइज दिया जाता है। Literature, physics, chemistry, medicine, peace, इन सब के लिए क्या दिया जाता है? नोबेल प्राइज दिया जाता है। तो मैथमेटिक्स का समझिए जो है एबल प्राइज जो है नोबेल प्राइज है। नेक्स्ट है deficiency of which of the following vitamin cause excessive bleeding from wounds.
तो किस विटामिन की कमी से जो है घावों में, घावों से अत्यधिक रक्तस्राव होता है? तो विटामिन के होगा यहाँ पर करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है amoeba belongs to which of the following kingdom. Amoeba किस किंगडम से संबंधित है? तो आप कहेंगे प्रोटिस्टा से। नेक्स्ट है what is the chemical name of battery acid. Battery acid का रासायनिक नाम क्या है? तो राइट आंसर क्या होगा? सल्फ्यूरिक एसिड होगा। नेक्स्ट है who is famously known as Bihar Kesari. Bihar Kesari के नाम से कौन प्रसिद्ध है, किसे कहा जाता है? तो आप कहेंगे श्री कृष्ण सिन्हा को कहा जाता है बिहार केसरी। नेक्स्ट है article 23 and article 24 of the Indian constitution deal with which of the following fundamental rights. तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद 23 और 24 किस मौलिक अधिकार से संबंधित है? राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉइटेशन होगा correct answer. Okay, right against exploitation. Next है किस वर्ष रजिया को दिल्ली सल्तनत की गद्दी से हटाया गया? रजिया सुल्तान जो है किसकी बेटी है? पहले तो आप इसका जवाब दीजिए तो इल्तुतमिश हो जाएगा। और किस वर्ष जो है रजिया को दिल्ली सल्तनत की गद्दी से हटाया गया? तो 1240 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है which part of the constitution of India consists of the idea of welfare state. तो भारत के संविधान के किस भाग में कल्याणकारी राज्य का विचार निहित है? तो वो directive principles of state policy में है। नेक्स्ट है as per census 2011 which of the following is India's most populated metropolitan city. तो कौन सा भारत का सबसे अधिक आबादी वाला महानगरीय शहर है? तो वो है मुंबई। सेकंड नंबर पे जो है आपका यहाँ दिल्ली आ जाता है। नेक्स्ट है who composed Tabaqat e Nasiri in Delhi Sultanate period. तो दिल्ली सल्तनत काल में तबकात ए नासिरी की रचना किसने की थी? तो ये मिनहाज उस सिराज ने किया था। ओके, मिनहाज उस सिराज। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है what is the currency of Myanmar. Myanmar की मुद्रा क्या है? म्यांमार की मुद्रा क्या है? तो क्या होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है माधवी मुदगल किस शास्त्रीय नृत्य से संबंधित है? माधवी मुदगल, तो आप कहेंगे ओडिसी डांसर है माधवी मुदगल। नेक्स्ट है what is the average height of troposphere. Troposphere का एवरेज हाइट कितना है? तो लोअर मोस्ट लेयर कौन सा है एटमॉस्फेयर का? वो ट्रोपोस्फेयर ही है और इसका एवरेज हाइट 13 किलोमीटर है। Next question, rock shelter of Bhimbetka is located at which place. Bhimbetka जो है ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो आप कहेंगे मध्य प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है who is the author of the Inheritance of Loss. Inheritance of Loss के लेखक का क्या नाम है? तो किरण देसाई होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अढ़ाई दिन का झोपड़ा is located at which place. अढ़ाई दिन का झोपड़ा किस स्थान पर स्थित है? तो ये अजमेर में है अढ़ाई दिन का झोपड़ा। नेक्स्ट है which of the following dancers of Mohiniyattam form of Indian classical dance was given the Devadasi national award in 2013। तो भारतीय शास्त्रीय नृत्य की मोहिनीअट्टम शैली की निम्नलिखित नर्तकियों में से किसको 2013 में देवदासी राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया था? तो ये दिया गया था जयाप्रभा मेनन को, जयप्रभा मेनन को दिया गया था। नेक्स्ट है Shambhu Maharaj was awarded the Padma Shri for his contribution to which of the following dances in India. तो शंभू महाराज जो है वो किससे रिलेटेड हैं? तो कथक डांस से रिलेटेड हैं। शंभू महाराज, बिरजू महाराज, ये सब कथक डांसर हैं। नेक्स्ट है amylase enzyme can be found in dash. Amylase enzyme किसमें पाया जा सकता है? तो आप कहेंगे सैलिवा होगा यहाँ पर राइट आंसर। नेक्स्ट है what is the currency of Australia. Australia का करेंसी क्या है? तो ऑस्ट्रेलिया का करेंसी जो है वो डॉलर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है Abdul Karim Khan was the exponent of which of which school of Hindustani music. तो अब्दुल करीम खान जो है हिंदुस्तानी संगीत के किस विश्वविद्यालय के प्रतिपादक थे? बेसिकली किस घराने से ये बिलोंग करते हैं? तो आप कहेंगे किराना घराने से ये बिलोंग करते हैं अब्दुल करीम खान। नेक्स्ट है Tanjore Bala Saraswati was given for which classical dance form. तो ये जो तंजोर बाला सरस्वती हैं ये किस शास्त्रीय नृत्य शैली के लिए जानी जाती हैं? तो भारतनाट्यम के लिए जानी जाती है। नेक्स्ट है which state recorded the lowest literacy rate in the census 2011। 2011 की जनगणना में किस राज्य में सबसे कम साक्षरता दर दर्ज की गई? तो आप कहेंगे बिहार में। हाईएस्ट जो है आप तो जानते हैं केरल में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which famous male lawn tennis player retired in September 2022। तो कौन सा प्रसिद्ध पुरुष लॉन टेनिस खिलाड़ी सितंबर 2022 में जो है रिटायर्ड हो गया? तो वो थे कौन? Roger Federer. नेक्स्ट है which of the following naturally occurring acids is present in ant sting. तो एंट स्टिंग में जो है, ठीक है, कौन सा एसिड होता है मौजूद? तो वो होता है आपका मिथनोइक एसिड यानी कि फॉर्मिक एसिड। तो मिथनोइक एसिड को ही जो है फॉर्मिक एसिड भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following monuments is not a UNESCO world heritage sites in India. देखिए यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स जो है अभी प्रेजेंट टाइम पे 43 हो चुका है।
और यहाँ पर कौन नहीं है तो आप क्या कहेंगे? चार मीनार हैदराबाद, ये यूनेस्को हेरिटेज साइट नहीं है। Qutub Minar, Agra fort, Red Fort, Taj Mahal, ये सब क्या है? यूनेस्को हेरिटेज साइट्स है। नेक्स्ट है, who among the following Indian dancer was the first woman in Indian history to be nominated as a member of the Rajya Sabha? तो ये कौन थी? Rukmini Devi Arundale. Next question है, which of the following is constituted under article 280 of the constitution of India? तो कौन भारत के संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत गठित है? तो ये है फाइनेंस कमीशन। नेक्स्ट है, त्र्यंबकेश्वर मंदिर कहाँ स्थित है? त्र्यंबकेश्वर मंदिर जो है वो कहाँ स्थित है? नासिक, महाराष्ट्र में। नेक्स्ट है, सराय नूर महल भारत का एक केंद्रीय संरक्षित स्मारक है, यह भारत के किस राज्य में स्थित है? तो आप क्या कहेंगे? पंजाब यहाँ पर राइट आंसर होगा। तो याद रखना है सराय नूर महल जो है ये कहाँ है? पंजाब में। नेक्स्ट है, which of the following monuments is also known as the Taj of the Deccan? तो दक्कन का ताज जो है किस स्मारक को कहा जाता है? तो ये बीबी का मकबरा होगा राइट आंसर। अब देखिए बीबी का मकबरा जो है ये मुगल सम्राट औरंगजेब के बेटे आजम शाह द्वारा अपनी माँ रबिया उर दौरानी उर्फ दिलरास बानू बेगम की याद में बनवाया गया एक मकबरा है। ओके, ये याद रखना है आपको। नेक्स्ट है, किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी के स्वागत के लिए 1924 में 1924 में कौन सा स्मारक बनवाया गया था? तो ये बनवाया गया था गेटवे ऑफ इंडिया, जो कि कहाँ है? मुंबई में है गेटवे ऑफ इंडिया। नेक्स्ट है, which Indian financial institution protects investor in a stock market? तो कौन सा भारतीय वित्त संस्थान शेयर बाजार में निवेशकों की सुरक्षा करता है? तो वो है securities and exchange board of India. Next है, which article of the Indian constitution prohibits discrimination on the grounds of religion, race, caste, sex and place of birth? तो ये है आपका आर्टिकल 15। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which state is the Bhogali Bihu festival celebrated? Bhogali Bihu festival जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो असम में मनाया जाता है ये। नेक्स्ट है, who received the Abhinandan Saroja national award 2021 by the National Institute of Indian Classical Dance? तो किसे मिला था ये अभिनंदन सरोजा नेशनल अवार्ड 2021? तो आप कहेंगे अपर्णा सतीशन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which article provides freedom to manage its own affair in matter of religion? तो कौन सा अनुच्छेद धर्म के मामलों में अपने स्वयं के मामलों का प्रबंधन की करने की स्वतंत्रता, स्वतंत्रता प्रदान करता है? तो वो हो जाएगा आपका आर्टिकल 26।
नेक्स्ट है टी आर महालिंगम, जो कि एक लेजेंडरी म्यूजिशियन है और ये कौन सा म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट बजाते हैं? तो ये फ्लूट बजाते हैं। हरि प्रसाद चौरसिया, इनको भी आपको याद रखना है, हरि प्रसाद चौरसिया भी फ्लूट बजाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है fundamental rights of Indian constitution have been borrowed from dash. तो हमने किस देश के संविधान से फंडामेंटल राइट्स लिया है? तो राइट आंसर क्या होगा? American constitution. वहीं अगर हम बात करें फंडामेंटल ड्यूटीज की, तो ये हमने यूएसएसआर से लिया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is not a fundamental right. कौन सा फंडामेंटल राइट नहीं है, कौन सा मौलिक अधिकार नहीं है? तो आप कहेंगे राइट टू वोट। अब देखिए right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, cultural and educational right, right to constitutional remedies, ये सब फंडामेंटल राइट्स में आ गया और इससे रिलेटेड जो आर्टिकल है ये भी काफी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है in which state of India is the Yaosang festival celebrated. तो ये जो याओसांग उत्सव है ये भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो राइट आंसर क्या होगा? मणिपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है who among the following discovered the neutron. Neutron की खोज जो है वो किसने की है? तो जेम्स चैडविक ने किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the eleventh fundamental duty was added to Indian constitution in which year. भारतीय संविधान में ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य किस वर्ष जोड़ा गया था? तो 2002 में जोड़ा गया था। नेक्स्ट है post of vice president have been taken from. किस देश से हमने जो है पोस्ट ऑफ वाइस प्रेसिडेंट लिया है? तो यूएसए से यूएस से लिया है हमने। देखिए यूएस से हमने fundamental rights, post of vice president, impeachment, removal of जजेस, ये सब हमने लिया है। नेक्स्ट है in which of the following states is the Goncha festival celebrated. Goncha festival जो है किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये छत्तीसगढ़ राज्य में मनाया जाता है गोंचा फेस्टिवल। नेक्स्ट है दियोंदर हिल्स, ये कहाँ पर लोकेटेड है? अगर हम बात करें दिनोधर हिल्स की, तो ये जो है ये गुजरात में प्रेजेंट है, दिनोदर हिल। नेक्स्ट है डेफिनेशन ऑफ मनी बिल से रिलेटेड कौन सा आर्टिकल है? तो डेफिनेशन ऑफ मनी बिल से रिलेटेड आर्टिकल 110 है। नेक्स्ट है वांगला फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? वांगला फेस्टिवल की बात करें तो ये मेघालय राज्य में मनाया जाता है। नेक्स्ट है what does article 61 of the Indian constitution deal with. भारतीय संविधान का अनुच्छेद 61 किससे संबंधित है? तो 61 किससे संबंधित है? तो आप कहेंगे इंपीचमेंट ऑफ द प्रेसिडेंट से संबंधित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, which river of Indian which river of India drains into Bay of Bengal? तो भारत की कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है? तो वो हो जाएगा आपका गोदावरी। गोदावरी जो है ये लार्जेस्ट पेनिनसुलर रिवर है, इंडिया का सेकेंड लार्जेस्ट रिवर है। तो दो टाइप के रिवर सिस्टम होते हैं, एक हिमालयन रिवर सिस्टम होता है, एक पेनिनसुलर रिवर सिस्टम होता है। तो हिमालयन रिवर सिस्टम का सबसे बड़ा नदी कौन है? गंगा है। पेनिनसुलर रिवर सिस्टम का जो है सबसे बड़ा नदी गोदावरी है। और वैसे बात करें पूरे भारत का तो वो तो गंगा है और सेकंड नंबर पे गोदावरी आता है। नेक्स्ट है, in which state of India is the Chapchar Kut festival celebrated? तो चापचर कुट उत्सव भारत के किस राज्य में मनाया जाता है? तो ये मिजोरम में मनाया जाता है चापचर कुट फेस्टिवल। नेक्स्ट है, in which of the following states of India is the Dree festival celebrated? तो ड्री फेस्टिवल की बात करें तो ये किस राज्य में मनाया जाता है? तो आप कहेंगे अरुणाचल प्रदेश में। नेक्स्ट है, who among the following founded the Atmiya Sabha in 1814? तो 1814 में आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन रॉय ने किया था। नेक्स्ट है, कैलाश नाथर मंदिर जो है वो भारत के किस राज्य में लोकेटेड है? तो क्या होगा इसका करेक्ट आंसर? कैलाश नाथर मंदिर ये भारत के किस राज्य में है? तो तमिलनाडु आप कहेंगे इसका करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, पोंगल भारत के किस राज्य का फसल उत्सव है? पोंगल जो है ये कहाँ का है? तमिलनाडु का है। नेक्स्ट है, in which of the following states is the Brihadeeswara temple the world's first temple built from granite located? तो ग्रेनाइट से निर्मित दुनिया का पहला मंदिर बृहदेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो आप कहेंगे तमिलनाडु में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा सूर्य मंदिर सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम द्वारा बनवाया गया था? तो क्या होगा correct answer? Modhera sun temple होगा correct answer, Modhera sun temple. तो कौन सा सूर्य मंदिर सोलंकी वंश के राजा भीमदेव प्रथम द्वारा बनवाया गया था? Modhera sun temple. Next है, वर्ली पेंटिंग भारत के किस राज्य का लोक चित्रकला है? तो वर्ली की बात करें तो ये पेंटिंग महाराष्ट्र से रिलेटेड है। नेक्स्ट है, which among the following lakes lies on the border of Andhra Pradesh and Tamil Nadu? तो कौन सी झील आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु की सीमाओं पर स्थित है? तो वो हो जाएगा पुलिकट लेक। नेक्स्ट है, गंगूबाई हंगल ये किस घराने से है? गंगूबाई हंगल की बात करें तो ये किराना घराने से बिलोंग करती हैं। नेक्स्ट है, in which state is the famous Kamakhya temple situated? तो प्रसिद्ध कामाख्या मंदिर किस राज्य में स्थित है? तो ये असम में स्थित है और यहीं पर होता है अंबुबाची मेला। नेक्स्ट है, बांग्लादेश भारत के किस राज्य के साथ अपनी सीमा साझा करता है? तो बांग्लादेश की बात करें तो भारत के किस राज्य के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है? तो आप क्या कहेंगे? मेघालय। अब देखिए बांग्लादेश की बात करें तो ये सबसे लंबा अगर कोई बॉर्डर शेयर करता है इंडिया के साथ तो वो बांग्लादेश ही है। तो Bangladesh and India share a 4096 kilometre long international border. Assam, Tripura, Mizoram, Meghalaya, West Bengal ये वो राज्य हैं जो सीमाएं साझा करते हैं किसके साथ? बांग्लादेश के साथ। नेक्स्ट है गोमतेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? गोमतेश्वर मंदिर की बात करें तो ये किस राज्य में स्थित है? तो कर्नाटक में है। नेक्स्ट है कौन सा पड़ोसी देश भारत के साथ भूमि सीमा साझा नहीं करता है? तो वो श्रीलंका है। नेक्स्ट है भारत किस देश के साथ सबसे लंबी सीमा साझा करता है? With which country does India share the longest border? तो वो है बांग्लादेश, 4096 किलोमीटर। नेक्स्ट है होयसलेश्वर मंदिर किस राज्य में स्थित है? होयसलेश्वर मंदिर की बात करें तो ये कर्नाटक राज्य में स्थित है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस शहर में झांसी की रानी की कब्र स्थित है? तो किस सिटीज में है tomb of Rani of Jhansi situated? तो वो है ग्वालियर में। नेक्स्ट है गदर पार्टी का गठन किस वर्ष में हुआ था? गदर पार्टी जो है ये कब फॉर्म्ड हुआ था, किस ईयर? तो 1913 में हुआ था गदर पार्टी का फॉर्म। नेक्स्ट है the term back stick is used in which of the following games and sports. Back stick शब्द का प्रयोग किस खेल में किया जाता है? तो ये किया जाता है हॉकी में। नेक्स्ट है 1942 में महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन किस स्थान पर शुरू किया गया था? तो अगस्त क्रांति मैदान होगा इसका राइट आंसर। और यहीं पर जो है महात्मा गांधी ने क्या कहा था? डू और डाई। नेक्स्ट है which of the following dances is dedicated to temples and was earlier known as Sadir. तो कौन सा नृत्य मंदिरों को समर्पित है और पहले इसे सादिर के नाम से जाना जाता था? तो आप कहेंगे भारतनाट्यम। नेक्स्ट क्वेश्चन है जयपुर में नाहरगढ़ किला महाराजा सवाई जयसिंह द्वितीय द्वारा किस वर्ष बनाया गया था? किस वर्ष आ, किस वर्ष बनाया गया था इसको? तो 1734 में बनवाया गया था इसको। नेक्स्ट है when is international mother language day celebrated? अंतरराष्ट्रीय मातृभाषा दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 21 फरवरी को। Freedom fighter Sucheta Kripalani became the first women chief minister of which state? Sucheta Kripalani किस राज्य की पहली महिला मुख्यमंत्री बनी? तो उत्तर प्रदेश राज्य की। नेक्स्ट है पद्म भूषण किशोरी अमोनकर किस घराने से संबंधित हैं?
तो किशोरी अमोनकर जो है वो किस घराने से संबंधित हैं? तो जयपुर अतरौली घराने से। नेक्स्ट है, किसे पहले लेडी विलिंगडन पार्क के नाम से जाना जाता था? लेडी विलिंगडन पार्क की बात करें तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? लोधी गार्डन्स। ओके, नेक्स्ट है, who was the first governor of Madhya Pradesh? Madhya Pradesh के प्रथम राज्यपाल कौन थे? इनका क्या नाम है? डॉक्टर सीतारमैया होगा करेक्ट आंसर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस राजवंश ने विजयनगर राज्य की स्थापना की? Which of the following dynasties established the kingdom of Vijayanagar? तो राइट आंसर क्या होगा? संगम डायनेस्टी। नेक्स्ट है, सर थॉमस रो इंग्लैंड के राजा जेम्स प्रथम के आधिकारिक राजदूत के रूप में किस मुगल सम्राट के दरबार में आए थे? तो राइट आंसर क्या होगा? जहांगीर के दरबार में आए थे। नेक्स्ट है, Ajatashatru, a ruler of the Haryanka dynasty was the son of dash. तो हर्यंक वंश के शासक अजात शत्रु किसके पुत्र थे? तो आप क्या कहेंगे? बिंबिसार के ये पुत्र थे। नेक्स्ट है, Padma Shri awardee Gopal Prasad Dubey was awarded for his contribution to which of the following dances? Gopal Prasad Dubey ये कौन से डांस के लिए जाने जाते हैं? तो आप क्या कहेंगे? छऊ डांस के लिए। अब देखिए, छऊ जो है वो सेमी क्लासिकल डांस है, तीन राज्यों में किया जाता है। जो है ये आपका वेस्ट बंगाल में किया जाता है, इसके अलावा झारखंड में और ओडिशा में किया जाता है। नेक्स्ट है, Bhutan shares its border with which of the following states of India? तो भूटान जो है किस राज्य के साथ अपनी सीमाएं साझा करता है? तो असम के साथ करता है। असम के अलावा अरुणाचल प्रदेश, वेस्ट बंगाल, सिक्किम के साथ ये अपना बॉर्डर शेयर करता है भूटान। नेक्स्ट है, सरधना ईसाई मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो यहाँ पर किस फेयर की बात हो रही है? सरधना क्रिश्चियन फेयर की बात हो रही है और ये उत्तर प्रदेश राज्य में किया जाता है। नेक्स्ट है, 2004 में कबड्डी का पहला विश्व कप कहाँ आयोजित किया गया था? तो 2004 में कबड्डी का पहला विश्व कप मुंबई में आयोजित किया गया था। अली अकबर खान किस घराने से संबंधित हैं? अली अकबर खान जो है ये सरोद वादक हैं और ये किस घराने से बिलोंग करते हैं? मैहर घराने से। केरल का एलेला कराडी नृत्य किस जनजाति द्वारा किया जाता है? तो ये जो एलेला करा ए, जो कराडी जो डांस है ये केरल का है और किस जनजाति द्वारा किया जाता है? तो इरूलर ट्राइब्स के द्वारा किया जाता है।
नेक्स्ट है भक्ति प्रदीप कुलकर्णी। भक्ति प्रदीप कुलकर्णी किससे जुड़े हैं? बैडमिंटन, कबड्डी, चेस या क्रिकेट? तो भक्ति प्रदीप कुलकर्णी की बात करें तो ये चेस प्लेयर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the permanent settlement came into operation in which of the following years. Permanent settlement जो है अस्थायी बंदोबस्त किस वर्ष लागू हुआ था? तो 1793 में लागू हुआ था। नेक्स्ट है 1936 में स्वतंत्र लेबर पार्टी की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? In 1936 the Independent Labour Party was founded by B R Ambedkar. Next है the famous santoor player Pandit Shiv Kumar Sharma received the dash in the year 1986। प्रसिद्ध संतूर वादक पंडित शिव कुमार शर्मा को वर्ष 1986 में डैश प्राप्त हुआ। क्या मिला था इनको? संगीत नाटक अकादमी अवार्ड। नेक्स्ट है तडोबा नेशनल पार्क जो है वो किस राज्य में स्थित है? तडोबा नेशनल पार्क की बात करें तो ये महाराष्ट्र में है। नेक्स्ट है who is called the father of local self government in India. तो किसे कहा जाता है father of local self government in India? तो वो रिपन को कहा जाता है। नेक्स्ट है असम में मकर संक्रांति का त्यौहार किस नाम से मनाया जाता है? तो असम में मकर संक्रांति का त्यौहार जो है माघ बिहू के नाम से मनाया जाता है, माघ बिहू। तो इस तरीके से Static GK का हम लोगों ने जो है 100 प्लस एमसीक्यू क्वेश्चन का रिवीजन किया है। आपका कितना स्कोर आया है कमेंट करके आप जरूर बताएंगे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट।